आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने व्हाट्सएप की फ़ोटो को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के डेस्कटॉप पर कैसे सेट कर सकते हो। दरअसल अगर हम अपने व्हाट्सएप की फ़ोटो को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के डेस्कटॉप पर अगर सेट करना चाहते हैं तो हम नहीं कर पाते हैं। इसका कारण ये है कि हम कंप्यूटर के बारे में उतनी जानकारी नहीं रखते हैं, जिसकी वजह से अगर हमें कोई फ़ोटो को यहाँ पर सेट करना हो अपने व्हाट्सएप से डाउनलोड करके, तो यहाँ पर हम जो है उसे सेट नहीं कर पाते हैं। अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि आप व्हाट्सएप की फ़ोटो को जो है अपने डेस्कटॉप पर सेट नहीं कर पा रहे हो, तो ये वीडियो आप पूरा ज़रूर देखिएगा। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने ये कमेंट करके पूछा है कि सर व्हाट्सएप की इमेज यानी फ़ोटो को अपने डेस्कटॉप पर कैसे सेट करें, इस पर एक वीडियो बनाया जाए, तो वो लोग खास करके इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखेगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर, और चैनल पर अगर पहली बार हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। व्हाट्सएप की फ़ोटो को अपने डेस्कटॉप यानी अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पर सेट करने के लिए आपको जो है सबसे पहले अपने कंप्यूटर में व्हाट्सएप की फ़ोटो को लाना होगा। व्हाट्सएप की फ़ोटो लाने के दो तरीके हैं। पहला तो ये है कि आप अपने मोबाइल में ही उस फ़ोटो को डाउनलोड कर लीजिए और यूएसबी की मदद से जो है अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में सेव कर लीजिए। और दूसरा तरीका ये है कि आपको अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में ही जो है अपने व्हाट्सएप को कुछ इस तरीके से लॉगिन कर लेना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर अपने व्हाट्सएप को लॉगिन कर लिया है। लेकिन अगर आपको ये नहीं पता है कि व्हाट्सएप को कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में कैसे लॉगिन करते हैं यानी कैसे चलाते हैं, तो आप ये वाला वीडियो देख सकते हैं। इसके अंदर मैंने कंप्लीट बताया है कि आप अपने व्हाट्सएप को अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में कैसे चला सकते हैं। इस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर ऊपर आई बटन में भी मिल जाएगा। कुल मिलाकर के बस आपको इतना समझना है कि जिस भी फ़ोटो को आप अपने डेस्कटॉप पर सेट करना चाहते हो उसको किसी भी तरीके से आपको अपने कंप्यूटर में डाउनलोड करके या फिर अपने फ़ोन के ज़रिए यूएसबी केबल के ज़रिए लाना होगा। जैसे कि हम लोग जो है दूसरा तरीका अपना रहे हैं, हमने अपने व्हाट्सएप को इसके अंदर लॉगिन कर लिया है और जो भी मेरे दोस्त ने फ़ोटो भेजी है या फिर जो भी मैंने फ़ोटो इसके अंदर भेजी है अपने दूसरे व्हाट्सएप से, उसको मैं जो है इस तरीके से ओपन कर लूँगा। आपको भी इसी तरीके से उस फ़ोटो को ओपन कर लेना है। नीचे की साइड में आप और भी फ़ोटो दिखेंगी, अगर एक साथ ढेर सारी फ़ोटो भेजी गई होती है तो ढेर सारी फ़ोटो नीचे दिखाई देती है। ये आपको पता होगा अगर आप व्हाट्सएप इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ से आपको वो फ़ोटो को जो है डाउनलोड करना होगा जिसे जो है आप अपने कंप्यूटर के डेस्कटॉप पे या लैपटॉप लैपटॉप के जो है डेस्कटॉप पे सेव करना चाहते हो। तो यहाँ पर आपको फ़ोटो को डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले वो फ़ोटो को सेलेक्ट करना है जिसको आप डाउनलोड करना चाहते हो। इसके बाद आपको क्या करना है कि ऊपर की साइड में आप देखो यहाँ पर ये जो थ्री बिंदी दिखाई दे रहा है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक डाउनलोड का बटन मिल जाएगा। आप इस पर क्लिक करोगे तो ये फ़ोटो आपके कंप्यूटर में जो है यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी, आप यहाँ पर देख सकते हो। और दूसरा तरीका ये डाउनलोड करने का है कि आप इसी फ़ोटो पर जो है राइट बटन क्लिक कीजिए, माउस का राइट बटन, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा सेव एज इमेज का, आप जो है इस पर क्लिक कर दीजिए।
इसके बाद ये लोकेशन पूछेगा कि आप इस इमेज को यानी इस फ़ोटो को कहाँ पर सेव करना चाहते हो, तो यहाँ से आप कोई भी लोकेशन दे सकते हो। जैसे मैं आप सभी को समझाने के लिए डेस्कटॉप ही लोकेशन दे देता हूँ, यानी इस फ़ोटो को हम लोग डेस्कटॉप पर सेव करने वाले हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर क्या है, सेव पर क्लिक कर देना है। जब आप सेव पर क्लिक करोगे तो देखोगे फिर से ये फ़ोटो जो है डाउनलोड हो गई है। यानी कि इस तरीके से भी आपको इस फ़ोटो को डाउनलोड करना मैंने बता दिया है और यहाँ से तो मैंने आपको बता दिया है। अब आपकी ये वाली फ़ोटो आपके कंप्यूटर में आ चुकी है। इसी तरीके से अगर आप लैपटॉप इस्तेमाल करते हैं तो उसमें भी आप इसी तरीके से जिस भी फ़ोटो को आप लगाना चाहते हो उसको इस तरीके से डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। इसके बाद आपको पूरा बैक आना है। आपने जो फ़ोटो डाउनलोड की होगी, जो लोकेशन दी होगी, वहाँ पर इस तरीके से फ़ोटो आ जाएगी। जैसे मैंने डेस्कटॉप लोकेशन दी थी तो डेस्कटॉप पर ही ये फ़ोटो आई है। इसके बाद आपको क्या करना है, इस फ़ोटो को इस तरीके से ओपन कर लेना है और इस पर राइट बटन क्लिक करना है। राइट बटन क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड, आप यहाँ पर देख सकते हो, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर दोगे, क्लिक करते ही ये photo with in one second में ही आपके डेस्कटॉप पर सेव हो जाएगी। इसी तरीके से आप कोई भी फ़ोटो को सेट कर सकते हो अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के डेस्कटॉप पर। अगर आप जो है बाद में इस फ़ोटो को हटाना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप पर ही राइट क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा पर्सनलाइज का, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको ऊपर ही जो है थीम का ऑप्शन मिल जाएगा। आप इसमें से भी कोई थीम को सेलेक्ट कर सकते हो या फिर नीचे की साइड में आपको थीम का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर भी क्लिक करके थीम को जो है यहाँ से कोई भी एक डिफ़ॉल्ट थीम सेलेक्ट कर लीजिए जो आप सेट करना चाहते हो। इसके बाद आप बाहर क्लिक कर दोगे, मतलब इसको कट कर दोगे तो ये जो आपने चेंज किया था वो चेंज हो जाएगा। अगर इस फ़ोटो को आपने जो है अपने कंप्यूटर के किसी फोल्डर में रखा है तो सेम उस फोल्डर को ओपन करना है, इस तरीके से फ़ोटो आ जाएगी। फिर से आप इस पर क्लिक करके सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड कर दोगे तो वो फ़ोटो आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के बैकग्राउंड में सेट हो जाएगी। दोस्तों उम्मीद करूंगा ये वीडियो आप सभी को काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को आप ज़रूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए। चैनल पर अगर पहली बार हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।